यहीं से शुरू होता है और ये पॉइंट क्या है अपॉइंड मेंट ओफ ओडिटर किसी भी कंपनी में ओडिटर का अपॉइंड में कैसे होगा यहीं से हमारा सेक्षन शुरू होता है 139 देख रहे हूं आप पे कि नहीं है 139 है लेकिन 139 के अंदर भी 6 है, है 6, बनावर, तो सर ये अंदर का सबसेक्शन भी याद करना पढ़ेगा क्या, याद करो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो 139 भी याद रख लो के तो बहुत है, अब हुआ क्या, थोड़ा सा इस बार दिक्कत है, ने कंपनी जाएक में, पु पहले जो 139 मालो 140, 141 में जो चीज़ें दी, वो इसी के अंदर गुजा दी, तो अब हर सब सेक्शन अपने आप में उतने ही वेटेज रख रहा है, जितना एक सेक्शन रखता है, इसलिए बला टॉपिक बन गया, काफी चीज़ें लंबी होगी एक इसेक्शन के अंदर, त कि कंपनीज को दो पार्ट में डिवाइट कर दिया है, सिंपल दो पार्ट में डिवाइट किया, जिसका आज आपको सिर्फ एक पॉइंट पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है, एक तो इनों ने कर दिया, other than government company, बराबर, और अलग provision बना दिये, किसके लिए, government companies के लिए, सर ये government company क्या होती है, वही जो companies act 2013 के section 245 में होती है, क्या होती है भई वह, क्या होती है, government company, सरकारी company वह है, जिसकी capital के 50% से जादा पर, more than 50% पर, central government का, किंदरी सरकार, या state government, राज़ी सरकार का, या इनके किसी combination का control है, वह company कहलाती है, government company, इसलिए साथ में law का नॉलेज बना जरूरी है, उसके बिना ये audit का chapter नहीं कर सकते हैं, तो हमने auditor के appointment को, company में auditor के appointment को दो पार्ट में डिवाइट किया, other than government company और government company, तो ये portion तो बहुत छोटा है, इसके लिए तो 2-3 section ये and topic हतम, सबसे main काम रहेगा ये, क्यूंकि चाहे आपकी company फिर बड़े level पे public हो, चाहे private हो, आपके लिए section काम करेगा, ये जाधा तर तो ये ही करेगा न, ये तो बहुत चोटा मोटा point हो गया, है न, तो other than government company में भी auditor के appointment को हमने दो part में divide किया, ठीक है, पहले है appointment of first auditor, पहला auditor क्या होगा, कैसे appointment होगा, उसका rule अलग, और दूसरे number पर है appointment of subsequent auditor, subsequent का मतलब, पश्चातवर्ती, बात का second, third, fourth जो भी है, है न, तो अब हिंदी वालों अगर note करोगे, इंग्लिस में करो ये भी note, हिंदी notes मिलेंगे, उसमें हिंदी में पढ़ोगे, लेकिन ये तो समझ में आता है, गैर सरकारी कंपनिया, सरकारी कंपनिया, दिक्कत ही नहीं है, मैंने लिखा appointment of first auditor, प्रथम अंकेक्षक की न्युकती, सबसीक्वेंड के लिए, पश्चावर्ती, पश्चातवर्ती, है न, पहली बार auditor appoint होगा, यहां होगा, पहली बार का मतलब नहीं नहीं company बनी है, नया ना incorporation हुआ है, तो नया incorporation होता है, तो पहले auditor का appointment कौन करेगा, उसके rule अलग है, उसके बाद second, third, fourth, fifth, जो भी auditor आएगा, बाद में जो भी आएगा, जब भी आएगा, उसके लिए rule सारे अलग है, तो अब अपने को rule समझने है, rule पढ़ने है, याद रखने है, बहुत अच्छा topic है, law wise बहुत easy है, तो आज की class में बात करनी है, इस topic पर सिर्फ appointment of first auditor पर है, किसी भी company में, पहले auditor का appointment, कौन और कप करेगा, देखो वहाँ से, कुछ पता लगता है क्या अपने को, सर वहाँ से, पढ़ने से, पता लग रहा है, first auditor of the company, shall be appointed by the board of director, within 30 days of its date of registration, मिल गया, यहाँ तक, सबसे पहला, point में ने बनाया, when, कब appoint करना है, registration से, कितने दिन, 30 दिन, 30 लिखा हुआ है, तो मैंने लिख दिया, 30 days, from, date of registration, समा मिलन की तारिक से, 30 दिन के भीतर, बराबर, suppose करो, कि registration हमने करवाया है, हमारी company का, आज की date ले लेते हैं न, या कोई ऐसी date लेते हैं, जिस पे आराम से काम कर पाएं, 1st में 2017, एक तारिक रहेगे तो थोड़ा easy calculation हो चाहेगी, एक मई 17 को हमारी company का registration हुआ है, certificate पे date लिखी हुए है, बदाईए, ओडिटर, फस्ट वाला, कब तक अपंड हो जाना चाहिए, यहां से 30 दिन, यहां से 30 दिन बोले तो, 31 मही तक, एक को include करते हुए, 31 मही तक हो जाना चाहिए, क्या बोलते हुए, 31 मही, 30 मही, क्या बोलोगे, 30 मही तक, एक को include करके, exact 30 दिन हो गए, तो यहां से 30 दिन, 30 days, up to 30th में, पहले auditor का appointment हो जाना चाहिए, अब यह सब पढ़ेंगे अपन, कौन होगा, auditor क्या होगा, इतना तो सब जानते हो कि CEO होगा, और वो भी कौन से वाला, जिसके बाद COP होगी, बाकी सब कुछ अभी कुछ नहीं, दिमाग में रख रहा है, सब CEO होगा, जिसके बाद COP होनी चाहिए, और इस auditor का appointment, कौन करेगा, who, who can appoint, कौन appoint कर सकता है, तो आपके पास जवाब आया, board of directors, authority to appoint, time, है ना, बहुत simple काम, चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी, बहुत आसान है, first auditor, पहला auditor, अगर Excel Commerce Academy बनती है, एक में 2017 को, हमारा registration होता है, तो law कहता है, भाईया, आपको यहां से 30 जिन्में B.O.D. इसके जिम्मेवरी है, कि वो auditor का appointment कर दें, बरावर, by chance, हमारा board, 30 जिन्में, अपोइंट करने में, फेल हो गया, हम नहीं कर पाए, किसी कारण वश, किसी रीजन से, हम auditor का appointment, 30 जिन्में के अंदर नहीं कर पाए, तो, देखो, law ने provision बनाया होगा, जरूर, in case of failure to do so by board, अगर board ऐसा नहीं कर पाए, क्या लिखा है, the members shall be informed, company के members को, इसकी information, दी जाएगी, है न, and they shall appoint, the same within, कितना लिखा है, 90 days from incorporation, यहां तक, बस यहां तक अभी, तो, अगला point आया मेरा, in case of failure, अगर board appoint करने में failure हो गया, तो, बताओ, appoint कौन करेगा, तो, point बना, company के, members मतलब shareholders, ठीक है, कितने दिन में, सब लोक, दिमाग लगाना, within, कितना, 90 days, 90 लिखा है, कहां से, कहां से, from incorporation, तो, सोचो, actual में कितने मिले, चला दिमाग, 60 दिन ही मिले, सोचो, कि नहीं सोच रहे हो, यही तो law है, समझ में आई बात, अरे, actual में तुमको 60 days ही मिल रहे हैं अब, ऐसा क्यों, 60 ही क्यों, सर, law ने लिख दिया, भाया, in corporation से 90 दिन, लेकिन 30 दिन तो अलरड़ी, बीद गया है, कि नहीं बीद है, भाई, पहले 30 दिन आपने B.O.D.S. को दे दिये, B.O.D.S. अपॉइंट करने में फेल हो गए, सारे members को inform किया, members ने law की बुक निगा ली और बोला, हम अपॉइंट कर सकते हैं क्या, बिलकुल कर सकते हो, कितने दिन में करना हैं हमको, in corporation से 90 दिन में, अरे, 90 में से 30 दिन दो चले गए, तो practically कितने बचे, 60 दिन ही हैं तुमारे पास में, अपॉइंट करने के लिए, ये ध्यान रखोगे, लेकिन exam में 60 दिन नहीं लिखना है, exam में तो वही लिखना है, जो law कहती है, law कहती है, 90 days, लेकिन पूरी line लिखनी पड़ेगी, 90 days किदर से, from in corporation, बहुत आसान है, बहुत simple है, दो चार बार बुगलोगे तो ऐसे ही आद हो जाएगा, other than government company में, auditor का appointment सबसे पहले, first auditor का appointment कौन करता है, sir, board of director कर देता है, 30 दिन में, नहीं कर पाए तो, sir, member कर देंगे, याब member कितने दिन में करेंगे, sir, in corporation से, 90 days में करेंगे, practically सोचो तो, 60 दिन है, उनके पास में बहुत कर देंगे, ब भी नहीं कर पाए, तो फिर कौन करेगा, तो नए companies act में तो दिया वा था, कि अगर 90 दिन में ये भी नहीं कर पाए, तो हम central government को बोलेंगे, और central government, साथ central government बोलेंगे, तो कौन, अपना company law का knowledge लगाओ, जो लोग सुबह पढ़ रहे हैं भी, वो सुबह की class का knowledge लगाओ, मैंन अपन वो नहीं लिखेंगे, अपन लिखेंगे CG, central government, आप CG को inform करोगे, CG को बताओगे, sir, auditor का appointment नहीं हो पाया, और central government साथ दिन में फिर auditor का appointment करेगी, लेकिन ये सब था companies act 1956 में, नए वाले में कुछ नहीं बोला, कि 90 दिन में ये नहीं कर पाए, तो क्या करना है, कोई provision बना नहीं, बनाया नहीं तो आपन यहां सिखा भी नहीं सकता, आपको में बात भी नहीं कर सकता, practical में कभी ऐसा होगा, तब government को याद आएगी, कि provision बनाना भूल गया, तो बना देंगे, लेकिन फिलाल तो ये ही provision है, जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, बराबर, बात हो लि कितने दिन में, इन corporation से, 90 days में, हम जानते हैं कि practically 60 दिन इनके पास है, ये आपको धान में यहां पर रखना चाहिए, ठीक है, बराबर, बात समझे माई, अब ये जो आदमी as auditor appoint होगा, ये कितने time काम करेगा, एक्चुल में हर auditor का अपना एक term है, याद रखिए, एक auditor किसी company म जीवन भर के लिए, अपोइंट नहीं हो सकता है, एक बार हमने अपोइंट कर दिया, एक साल, दस साल के लिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर एक साल, दस साल के लिए अपोइंट कर दे हैं, तो वो जो independence वाला अपना पोइंट हाना है, वो effect हो जाएगा, एक साल, दस साल के भी एक बार appoint कर दो तो भी फरक पड़ता है तो एक साथ अपन लंबे टाइम के लिए उसको appoint नहीं करते हैं और ये तो पहली पहली बार आया है बंदा अभी तो board को आपने power दिये है तो अभी mainly auditor के appointment का जो power है company में वो members का होता है ठीक है हाँ ये तो नहीं कंपनी बनी है तो एक बार members का सोचेंगे तो हमने power किसको दे दिया directors को दे दिया तो ये जो बंदा काम करेगा ये कब तक करेगा यानि कि इस बंदे का tenure कितना होगा पढ़के देखो लिखा हुआ है वाह पे उपढ़ना है अपने को क्या लिखा है who shall hold office till conclusion of the first AGM यानि यहां लिख दो up to date of first AGM पहली AGM तक ही वो काम करेगा ये लिख दीजिए AGM के point मुझे समझाना है कल के class पर समझाऊंगा आज नहीं क्योंकि मुझे बला topic लेना है इसके उपर फिरी है आज अपने थोड़ा सा टाइम उसमें लगा दिया कल वाले topic में तो ये अभी सिम लिखना है अभी समझाया नहीं है मैं मैं समझाऊंगा आपको AGM कब होती है क्योंकि लो में तो तुम पता नहीं कब पढ़ोगे उसको लो में तो अपने चप्टर नुमर 15 में तो सोचो सोचो ये कंपनी इंकॉर्परेट हुई एक मई सत्रा को इस कंपनी का पहला financial year क्या होगा कोई बदा सकता है हाँ एक मई सत्रा से चालू होकर के 31 मार्च 2018 यह होगा सर लेकिन 12 महीने का तो हुआ ही रही है अलाउड है तो बट ओगी है से इतना तो गवर्मेंट खुद भी जानती है हाना तो इस financial year के लिए company AGM बुलाएगी मैंने आपको बदाया था AGM की date बोलो पहली AGM company की कब बुलाई जाएगी कल AGM के rule लिखाओंगा class के अंदर पर ऐसे ही अभी तो commonly यूँ ही पूछ रहा हूँ दो मिने टाइम बस कर रहा हूँ बोलो पहली AGM कब बुला नहीं है date बोलो चलो दो option देना हो ना तुम CPT वाले आदत है अभी ता 30 September 2018 तक या 30 September 2017 पही बुला लें क्या कहते हूँ 17 पही बुला लेंगा बुला लें हाँ बात तो सही बुला ये चोरा आप फर्स ग्रूप पढ़ क्या है पर्स ग्रूप में आपन पढ़ेंगे इसको देखो AGM में बहुत important काम करना होता है तुमको अपने financial statement रखने होता है AGM का सबसे important काम ही है financial statement audit करवा के रखने बढ़ते हैं तो 31 सेप्टेंबर 17 तक तो तुम्हारे financial statement बने ही नहीं है शाली खतम नहीं हुआ है तो जैसा इसने बुला प्रथम वितिय वर्ष की समापती के छे महिने के भीतर वार्षिक साधरन सबाब बुलाई जाएगी हिंदी वालाओं के लिए English वाले सुन लो first AGM must be called within तो ऐसा इसने अब भी बोला न first AGM हटा देता हूँ AGM must be called within six months from the closure of financial year ब्राबर तो financial year खतम कब होगा 31 March 18 गो है ना तो यहां से छे महिने 30 September 18 तक आपको क्या करना है AGM बुलानी है और यह पहला auditor काम भी कब तक करेगा पहली AGM तक बस तो फिर फिर पहली AGM में दूसरा आएगा आएगा ना अभी यह रूल पढ़ना है ना आपने को कौन सा appointment of subsequent auditor पर अभी इस पर आज की class में दिमाग मत लगाओ कल इसके रूल समझाओंगा तब दिमाग लगाना कैसे आएगा कैसे जाएगा क्या होगा अभी कुछ नहीं अभी तो एकदम बिंदास एक मई दोजार अठारा को स्वारी सातरा को बढ़िया मौरत में हमने company खोल दिये जैसे ही company का incorporation का certificate एक मई का आगया पहली requirement क्या पूछी गई आपसे पदा हो भी auditor का appointment कितने टाइम में करना है क्या जवाब होगा आपका साब 30 जिन में करना है किसकी जिम्मेवारी है board of directors एक नाम देंगे और वो जो बंदा appoint होगा वो कौन होगा CA होगा और CA भी कौन सा जिसके पास COP होगा बाइचांस बोड नहीं कर पाये तो सर मेंबर्स कर देंगे दिक्कत क्या है मेंबर्स के पास टाइम कितना सर लो के साब से तो aid corporation से नबे दिन प्रैक्टिकल देखो तो अब साट दिन है उनके पास में appointment कर देगा वो काम कब तक करेगा पहली AGM तक करेगा बस इतना अब क्या होगी पहली AGM कब होगी कितने time period की वो audit करेगा नया कैसे आएगा वो सब कुछ करेंगे कल की class के अंदर आज इतने ही करिए आज इतने ही करिए कल की class के अंदर अपन इन topics के उपर आगे बात करेंगे बराबर इतने आज करना है